Hello friends, welcome to Food Hub. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमें Subscribe करना ना भूलें, साथ ही साथ प्रेस करें बेल आइकन को नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए। आज हम बनाने जा रहे हैं Mango पेड़ा। हाँ, mango भी बहुत ट्रेंड में है, बहुत अभी सीज़न में है, तो बिल्कुल हम mango पेड़ा बना रहे हैं। और इस वीडियो को फुल देखें, जिससे आपको समझ में आएगा कैसे हम इजी तरीके से Mango पेड़ा घर में ही बना सकते हैं। यहाँ मैंने फुल फैट एक लीटर दूध लिया है। इसे हमें चढ़ा देना है, बॉईल कर लेना है। इसे लो फ्लेम में हमें रिड्यूस करना है और इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए इसको करना है। ओकेजनली भी आप चला सकते हैं। आप बिल्कुल इस तरह चलाते हुए हमें रिड्यूस करना है, नहीं तो जल जाएगा दूध काफ़ी। तो इसे हमें चलाते हुए, मिलाते हुए इसे हमें इसको रिड्यूस करना है। या देख रहे किनारे भी मैं निकाल रही हूँ इन दूध में से इस तरह से। अब इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून मैं शुगर डाल रही हूँ। इसकी जगह आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कम भी डाल सकते हैं। चाहे तो मिश्री का भी यूज़ कर सकते हैं। मिश्री शुगर से ज़्यादा बेटर होती है, तो उस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। और चीज़ का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते because इसमें फटने का बहुत डर रहता है। अब इसमें हम डालेंगे वन फोर टी स्पून इलायची पाउडर। ये एक अच्छा फ्लेवर देगा हमारे पेड़े में। और यहाँ मैंने एक कप लिया है mango पल्प, इसमें हम डाल देंगे और डाल के हम कंटिन्यूसली मिलाते हुए इसे हम इसे गाढ़ा कर लेना है हमें। अब इस टाइम पे आप बिल्कुल भी इसे छोड़े नहीं, इसे मिलाते हुए करें, क्योंकि mango होता है खट्टा और खट्टा जो रहता है वो बिल्कुल ख़राब करता है हमारे मावा को। तो इस वक्त आपको बहुत सावधानी से मिलाते हुए mango को हमें पकाना है। ये देख रहे हैं चारों तरफ का मैं निकालते हुए एकदम बिल्कुल पका रही हूँ इस तरह से मिलाते हुए। बिल्कुल आपको भी इसी तरह से इसको गाढ़ा कर लेना है। फ्लेम को भी थोड़ा सा आप मीडियम हाई कर सकते हैं और इसको मिलाते हुए पकाना है। ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मिल्क पाउडर हाफ कप। ये हमारे जो मिक्सचर है ना उसको जल्दी जल्दी गाढ़ा करने में और एक mango का जो मतलब पेड़ा वाला जो फ्लेवर है ना वो अच्छे इन्हांस करने में ना बहुत फ़ायदा करता है, बहुत अच्छा लगता है ये चीज़। तो इसको हम मिला लेंगे, देख लें कि गांठें ना पड़े because हम काफ़ी गर्म में डाल रहे हैं मिल्क पाउडर। तो इसको हम ध्यान से इसका जो लम्स है, इसकी जो गांठें हैं इसको तोड़ लेंगे इस तरह से। तोड़ते हुए मिलाते हुए इसको हम इसको गाढ़ा कर लेंगे काफ़ी। ये देख रहे हैं काफ़ी गाढ़ा हो चुका है ये एकदम। अब हमें क्या करना है, जब एक बार गाढ़ा हो जाए फ्लेम को हमें ऑफ कर देना है।
काफ़ी गाढ़ा हो चुका है, थोड़ा सा और गाढ़ा करेंगे। ये आपको एक बार लगे ना, एक बार थोड़ा सा निकाल के ठंडा करके देख सकते हैं कि हाथ पे आपके चिपके नहीं। ये भी आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको कंफ्यूजन रहेगा कहीं पर भी तो ये देखिए मिक्सचर एक संग आ जा रहा है ये अब। तो बिल्कुल ये रेडी है। तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और थोड़ा सा हाथ पे थोड़ा सा लगा लेंगे घी। मिक्सचर तो ठंडा होने के बाद में ही इसमें हाथ में दे, नहीं तो हाथ जल जाएंगे बिल्कुल आपके। अब थोड़ा सा हम लेंगे मिक्सचर को, तो हाथ से रोल कर लें इस तरह से। अगर हाथ पे आप घी लगा लेते हैं ना तो बिल्कुल भी मिक्सचर चिपकेगा नहीं आपके हाथों पे और बहुत क्लीनली बन जाएगा, क्योंकि अभी काफ़ी अभी भी गर्म है, बिल्कुल ठंडा नहीं हुआ है। ठंडा होने के बाद में एकदम जम जाएगा तुरंत ये। अब इसमें क्या करना है हमें, छोटे छोटे पार्ट जितने बड़े आपको पेड़े बनाने हैं उतने बड़े बड़े आप लोई छोटे छोटे काट लें इस तरह से और थोड़ा सा होल कर लें बीच में, इस तरह से करके हम सारे अपने बना लेंगे। अब हमें क्या करना है, पिस्ता बादाम जो आपके पास मेवा रहे उसको आप थोड़ा चॉप कर लें। चॉप करके ऊपर से हम थोड़ा गार्निश कर देंगे। ये बाजार वाली फीलिंग देगी, टेस्ट भी बहुत अच्छा लगेगा, थोड़ा क्रंचीनेस आएगा और इस तरह से हमारा बिल्कुल ही रेडी है। इसे एक हफ्ते तक आप आराम से इसको एंजॉय कर सकते हैं फ्रिज में रखकर, बाहर में बिल्कुल ना रखें। इसको इमीडिएटली चाहे सर्व कर दीजिए। और अगर आपको recipe अच्छी लगी हो तो like, share, subscribe. Thank you.